हे नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का पांच मिनट की न्यूज में तो बिना किसी देरी के न्यूज पढ़ते हैं तो पहली ख़बर इतनी धमाकेदार है आज की क्योंकि पहली ख़बर आ रही है आज मोटर साइकल से रिलेटेड तो आप लोग को पता होगा रिवोल्ट 300 और रिवोल्ट 400 कुछ ताइम पहले हमें टीजर देखने को मिलाता तो फिलाल ये आज के दिन लॉंच कर दी है और बेसिकली ये डारेक्ली बिकने के लिए रेडी नहीं है मतलब इसका कोई प्राइस सेट नहीं हुआ ये सब्स्क्रिप्शन बेस पे बिक रही है अब आप लोगों को जानकर हरानी होगी रिवोल्ट किसकी कंपनी है बेसिकली माइक्रोमेक्स जी हाँ वही मुबाइल फॉन कंपनी माइक्रोमेक्स के सीओ राहूल शर्मा ने दूसरी कंपनी लॉंच कर रही है रिवोल्ट आप इन्होंने ऑटोमोबाइल्स में आने की बढ़ करता था बढ़ यह बाइक काफी इंट्रस्टिंग है इसमें आपको स्पीकर देखने को मिल जाते हैं जिससे आप बाइक की साउंड भी चेंज कर सकते हैं तो मतलब चार तरीके की सांड है जो आप बाइक में लगा सकते हैं और अब चाहो तो बिल्कुल साइलेंट लेकर जासक्ति हो मतलब कोई लॉनडा अगरे अपनी कर दो रात को घर से लेकर के जा रहा या उसके घर से लेकर के जा रहाइए तो बिल्खुल साइलंट निकाल सकता है बिल्दिंग से किसी को पता भी निए चलेगा कि भाईक निकली है तो मतलब मैं अइडियां नहीं दे रहा हूं बता रहा हुआ है कुझ भी आले जा रहा हूं मैं बता रहा हूं कि यह जो बाईक के काफी अच्छी है जो रिवॉल्ट है उसमें वन पॉन पॉंटफाइव किलोवाट की बैटरी और ज जो छोटी वाली बाइक है मतलब रिवोल्ड थ्री हंडड आर्वी थ्री हंडड उसकी सब्सक्रिप्शन स्टार्ट होती है टू ट्रिपल नाइन से मलब तीन हजार रुपे पर महीने देने पड़ेंगे आपको 37 महीनों की सब्सक्रिप्शन है तो तक्रीबन आपको एक लाक दस जार रुपे की बाइक पड़ेगी 1.1 लाक के आसपास आप स्पेंड करेंगे पूरे 37 महीने में और जो दूसरी बाइक है उसकी सब्सक्रिप्शन स्टार्ट होती है 3999 से मतलब एक जार रुपे जादा है तो इस पर आप तक्रीबन स्पेंड करेंगे 1.45 लाक के आसपास जो की होता है 1,45,000 तो मुझे लगता है बाइक अच्छी है प्राइस भी ठीक है लेकिन अगर इसको डारेक्ली लांच कर देते खरीच सकते सब लोग तो बढ़िया रहता पर कुछ अलग तरीके से यह दे रहे ह तो सब्सक्रिप्शन बेस पर हर महीने आप पैसे दो बाइट चलाओ मज़े लो और अवाजे तो निकाली सकते हो पहली न्यूज ही इतनी मज़ेदार थी दूसरी ख़बर आ रही है बाइक कैनन की तरफ से तो कैनन ने अपने दो नए कैमरे लांच कर दी है कैनन 90D लांच क हम काफी टाइप से वेट कर रहे थे क्योंकि कैनन 80D को बहुत टाइम हो गया था कैनन 70D के बाद 80D बहुत जल्दी आ गया था लेकि 90D ने बहुत टाइम ले लिया तो 90D आप आया जिसमें 4K रिकॉर्डिंग भी फीचर है जो की बहुत अच्छी बात है क्योंकि अब तो कै प्राइज होगा तकरीबन 1200 डॉलर के आसपास होगा कि इसका प्राइज 1200 डॉलर है जो कि इंडिया में आएगा तो मुझे लगता है 90,000 रुपे के आसपास बनना चाहिए उससे जादा नहीं जाना चाहिए एक लाक के तो अंडरी रहना चाहिए अगली खबार आ रही है तो इन लोगों को गूगल पिक्सल पे एंड्रोइड 10 का अपडेड मिल जाएगा 3 सेप्टेंबर को किसमत वाले है भाई पिक्सल वाले आज की हाईलाइटिंग घबार है कि ओपो रेनो 2 और ओपो रेनो 2 जी लांच हो गया ओपो रेनो 2 की जो प्राइस है वो रखी गई है 37,000 रुपे मतलब 36,990 रुपे और जो दूसरा फोन है उसकी प्राइस रखी गई है 27,990 रुपे तो मतलब 28,000 रुपे के आसपास तो फोन ठीक ना गए ओपो रेनो जी में है आपको मिल जाता है स्नैप ड्रागन 730 का प्रोसेसर और बड़े वाले में तो आपको जार दिया इतना जल्दी मैंने जस्ट फोन खरीदा घर पे गया डबा खोला और मार्किट में नया फोन आ चुगा है ओपो रेनो टू इस हिसाप से ओपो ने नया फोन लांच करा है ऐसे मत करो एक साल तो रखो या फिर बनबस की तरह 6 महीं नहीं रख लो पो रेनो डू की एक डिड़ महीने पहली करी थी तो देख लीजिएगा और ओपो रेनो टू से रिलेटेड भी वीडियो लाने के आप लोग के लिए कोशिच करूँगा दोस्तों उमीद करता हूँ आज की टेक न्यूस आपको काफी मज़िदार लगी होगी और मैं वेट कर रहा हूं रिव से लाइक हो जाएगा और मैं मिलता हूँ अब सभी को नेक्स्ट वीडियो में बाई बाई